खंड एक, रहस्यमयी हवेली। उत्तर प्रदेश के एक छोटे से गाँव में एक पुरानी, जर्जर हवेली खड़ी थी, जिसे लोग भूतिया हवेली के नाम से जानते थे। गाँव के बुजुर्गों का कहना था कि इस हवेली में अनगिनत रहस्यमयी घटनाएँ होती रहती हैं। खंड दो, हवेली का इतिहास। इस हवेली का निर्माण 18वीं शताब्दी में हुआ था और इसके मालिक राजा रविंद्र सिंह थे। राजा की एक बेटी थी, जिसका नाम रानी था। रानी बेहद सुंदर और चतुर थी। गाँव के लोग कहते थे कि रानी का विवाह एक दूसरे राज्य के राजकुमार से होने वाला था, लेकिन दुर्भाग्यवश विवाह के एक दिन पहले ही रानी की रहस्यमयी परिस्थितियों में मौत हो गई। खंड तीन, भूतिया अनुभव। रानी की मौत के बाद से ही हवेली में अजीब घटनाएँ घटने लगीं। लोग कहते थे कि रात के समय हवेली से रानी की चीखें सुनाई देती थीं। हवेली के दरवाजे और खिड़कियाँ अपने आप खुलते और बंद होते रहते थे। कई लोगों ने यह भी बताया कि उन्होंने एक सफेद साड़ी में लिपटी एक स्त्री को हवेली की छत पर चलते देखा है। खंड चार, युवा जिज्ञासा। गाँव के चार दोस्त राहुल, सीमा, अर्जुन और नीतू बहुत जिज्ञासु थे। उन्होंने ठान लिया कि वे हवेली के रहस्य को जानकर रहेंगे। एक दिन रात को जब पूरा गाँव सो रहा था, वे चारों दोस्त चुपके से हवेली की ओर निकल पड़े। खंड पाँच, हवेली में प्रवेश। हवेली के गेट पर पहुँचते ही उन्हें एक ठंडी हवा का झोंका महसूस हुआ। गेट के अंदर प्रवेश करते ही दरवाजे जोर से बंद हो गए। उनके दिलों की धड़कन तेज हो गई, लेकिन उन्होंने साहस नहीं छोड़ा। वे धीरे धीरे हवेली के अंदर बढ़ते गए। खंड छह, रहस्यमयी कमरा। हवेली के अंदर पहुंचकर उन्होंने देखा कि दीवारों पर पुरानी तस्वीरें लगी हुई थी, जिनमें राजा रविंद्र सिंह और उनकी बेटी रानी की तस्वीरें थीं। चलते चलते उन्हें एक बंद कमरा दिखाई दिया। राहुल ने हिम्मत करके दरवाजा खोला। अंदर एक पुरानी किताब रखी हुई थी, जिसे देखकर लगता था कि यह रानी की डायरी हो सकती है। खंड सात, रानी की डायरी। डायरी के पन्नों को पलटते हुए उन्होंने जाना कि रानी को उसके विवाह से पहले ही किसी ने जहर दे दिया था। रानी की आत्मा अपने हत्यारे को न्याय दिलाने के लिए भटक रही थी। डायरी के आखिरी पन्ने पर रानी ने लिखा था कि अगर उसकी आत्मा को शांति चाहिए तो उसके हत्यारे को सजा मिलनी चाहिए। खंड आठ, सच्चाई का पता। डायरी के माध्यम से उन्होंने जाना कि रानी का हत्यारा कोई और नहीं, बल्कि राजा रविंद्र सिंह का मंत्री ही था, जिसने लालच और सत्ता के लिए यह भयानक कदम उठाया था।
वे चारों दोस्त गांव के प्रधान के पास गए और सारी बातें बताईं। प्रधान ने इस बात की पुष्टि करने के लिए कुछ बुजुर्गों से बातचीत की, जिनके पास इस घटना के कुछ सुराग थे। खंड नौ, न्याय और शांति। प्रधान ने इस बात की जानकारी उच्च अधिकारियों को दी और मंत्री के खिलाफ जांच शुरू हुई। सच सामने आते ही मंत्री को सजा दी गई। खंड दस, अंत में शांति। मंत्री को सजा मिलने के बाद हवेली में अजीब घटनाओं का सिलसिला खत्म हो गया। रानी की आत्मा को शांति मिल गई। गांव के लोग अब हवेली से डरते नहीं थे और उसे एक ऐतिहासिक स्थल के रूप में देखने लगे। राहुल, सीमा, अर्जुन और नीतू ने अपनी जिज्ञासा और साहस से न केवल एक रहस्य को सुलझाया बल्कि रानी की आत्मा को भी शांति दिलाई। और इस तरह भूतिया हवेली का रहस्य उजागर हुआ और गांव में एक नया सवेरा आया।